Hello everyone, this is Renu Agarwal here. आज का टॉपिक हमारा है conditional sentences, if clause के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले इसे समझना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम conditional sentences की बात करें तो conditional sentences वो सेंटेंसेस होते हैं जिसमें एक क्लोज में हमें कंडीशन दी हुई होती है और दूसरे क्लोज में उसका रिजल्ट, यानी ये शर्त पूरी होगी तभी ये रिजल्ट आएगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हमें ये देखना है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा जो conditional sentences है उसके दो पार्ट हो गए, ये दो पार्ट हो गए, मतलब एक में आपका, क्योंकि हम अभी if clause की बात कर रहे हैं तो उसे if clause बोल सकते हैं, इसे conditional clause बोल सकते हैं या फिर उसे सब ऑर्डिनेट क्लॉज बोल सकते हैं। दूसरा पार्ट जो रहेगा वो है मेन क्लॉज। देखिए किसी भी सेंटेंस में एक मेन क्लॉज तो रहेगा ही, ठीक है, तो एक मेन क्लॉज और उसको और क्या बोल सकते हैं, प्रिंसिपल क्लॉज भी बोल सकते हैं। तो हमें ये पता होना चाहिए क्लॉज होता क्या है, क्लॉज क्या है। क्लॉज में एक सब्जेक्ट और एक वर्ब रहती है, ठीक है। अब सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होगा तो अगर मान लीजिए जैसे मैंने लिखा इन द मॉर्निंग, तो वो एक फ्रेज हो जाएगी, क्योंकि उसके अंदर क्या है, उसके अंदर कोई भी सब्जेक्ट और वर्ब नहीं है, तो वो फ्रेज हो गया। लेकिन अगर एक सब्जेक्ट और एक वर्ब है, जैसे मैंने ये सीधा लिखा शी गोज टू मार्केट, ठीक है, इतना लिखा, तो एक वर्ब है और एक यहाँ पे सब्जेक्ट दोनों है, इसका मतलब ये एक क्लोज हो गया। अब क्लोज, एक प्रिंसिपल क्लोज, एक मेन क्लोज, एक सब मतलब कह लीजिए आप, आ, साथ ही साथ हमें एक सबऑर्डिनेट क्लोज मिल जाता है, तो वो हमारा एक सेंटेंस बन जाता है। तो सेंटेंस और क्लोज में डिफरेंस क्या हुआ, सब्जेक्ट वर्ब इसमें भी है, सेंटेंस में भी रहता है, लेकिन एक सेंटेंस में एक से ज़्यादा क्लोज हो सकते हैं। तो क्लोज तो एक सिंगल क्लोज या फिर हम हमने उसमें दो में डिवाइड कर दिया कि एक मेन क्लोज है, एक सबऑर्डिनेट क्लोज है, लेकिन सेंटेंस तो दो से ज़्यादा क्लोज से भी मिलकर बन सकता है। तो वो डिफरेंस रहेगा, क्लॉज जो है वो कंप्लीट मीनिंग देता है। तो ये तो होगी क्लॉज की डेफिनेशन। इसके बारे में मैंने पूरा डिटेल में भी बताया हुआ है, मेरी फर्स्ट वीडियो में आपको ये सारा मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, जैसा कि मैंने बताया कि इसमें एक कंडीशनल, ये तो इसके इसी के नेम है और में मैंने डाला, इन्हें और क्या क्या कह सकते हैं, इस एग्जाम्पल से इसे समझते हैं। देखो ये if clause है, इफ से स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे, यहाँ आपको एक सब्जेक्ट दिख रहा है, एक वर्ब दिख रही है। जितने क्लोज रहेंगे एक सेंटेंस में उतनी उसकी सबकी अलग अलग वर्ब भी होगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक सब्जेक्ट है, ये आपकी ऑक्सिलरी वर्ब है यानी मॉडल ऑक्सिलरी, और यहाँ पे ये आपकी मेन वर्ब है, ठीक है। अब आपको ये देखना है, आपने ये देखा कि एक क्लोज ये बन गया आपका और एक क्लोज ये हो गया है, ठीक है। अब यहाँ से देखिए कि ये इफ जो है सबऑर्डिनेट कंजंक्शन है और इससे जो कनेक्ट होता है या तो वो हमारा कौन सा क्लोज हो जाएगा, सबऑर्डिनेट क्लोज। जो क्लोज देखो, एक क्लोज मीनिंग दे भी सकता है कंप्लीट और नहीं भी, लेकिन सेंटेंस हमेशा कंप्लीट मीनिंग देता है। फ्रेज जो होती है वो कंप्लीट मीनिंग नहीं दे सकती क्योंकि उसमें सब्जेक्ट वर्ब नहीं होता है। जैसा मैंने कहा इन द मॉर्निंग, ठीक है, टू द मार्केट, तो ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो होता है लेकिन वो मीनिंग नहीं देती।
Clause मीनिंग दे भी सकता है, नहीं दे सकता। इसका क्या मीनिंग है? इसका मतलब ये हुआ कि जो सबऑर्डिनेट क्लॉज है वो मीनिंग नहीं देगा, वो डिपेंड करेगा इस पर। इसे और हम क्या कह सकते हैं, इसे हम डिपेंडेंट क्लॉज भी कहते हैं। ये इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है क्योंकि इसका अपना एक मीनिंग होता है, ठीक है। तो इफ़ यू कॉल हिम, हमारे पास क्या है, एक सबऑर्डिनेट कंजंक्शन है, ठीक है, दूसरा एक सब्जेक्ट है, वर्ब है, और उसके बाद आने वाला एक ऑब्जेक्ट है। यहाँ पे हमारे पास क्या है, सब्जेक्ट है, ऑक्सिलरी वर्ब है और ये एक मेन वर्ब है। तो ये हो गए दोनों क्लॉज। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब हम यहाँ पे करने वाले क्या है कि जैसे यहाँ पे हमारे पास क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, दूसरी तरफ हमारे पास क्या आ गया, फ्यूचर, ठीक है, फ्यूचर मतलब विल शैल आ गया। तो इसमें क्या इफ क्लोज वाले में क्या नहीं आ सकता, और इधर अगर ये वर्ब दी हुई है तो इधर क्या वर्ब आनी चाहिए, उसके बारे में हम एग्जाम्पल से समझते हैं। पहले कंडीशन के टाइप्स जान लेते हैं कि किस किस तरह की कंडीशन के टाइप्स हमें मिलने वाले हैं। देखो, mainly there are three kinds of conditional sentences. तीन तरह के conditional sentences मेनली हम बात करें तो होते हैं, जिसमें हमारा पहला है ओपन, जिसको ओपन भी कह सकते हो या फिर Probable condition भी कह सकते हो, पॉसिबल कंडीशन भी कह सकते हो, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये है कि ये जो कंडीशन होती है वो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। प्रेजेंट की कंडीशन के बारे में ही यहाँ पे बात हो रही है कि अगर तुम पढ़ोगे तो तुम पास हो जाओगे, यानी कि अगर तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहती है इसमें। लेकिन इसमें मैंने क्या किया है, इसमें मैंने पार्ट ए और पार्ट बी ऐसा लिख दिया है, इसका भाई वन टू कर दिया है। क्यों? क्योंकि इसमें जो वर्ब है वो सेम रहने वाली होती है, प्रेजेंट की ही बात हो रही होती है यहाँ पे। बट Zero Condition में क्या होता है, जैसा कि उसमें तो हमने कहा ना कि अगर तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, लेकिन अगर तुम बारिश में खड़े हो जाओगे तो भीग जाओगे। ये क्या है, ये तो होगा ही होगा ना। अगर आप आइस को मेल्ट गर्म करोगे तो वो मेल्ट हो जाएगी, लोहे को अगर आप गर्म करोगे तो वो एक्सपेंड हो जाएगा, तो ये तो होगा ही होगा। ये Zero Condition में रहता है, इसको natural law भी बोलते हैं या हम कह सकते हैं हैबिचुअल रिएक्शन भी बोल सकते हैं। इसे हम पूरे एग्जाम्पल के साथ भी करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है Hypothetical या फिर इमेजिनरी। इमेजिनरी कौन से होते हैं, जैसे मैंने कहा अगर मैं पक्षी होती तो मैं उड़ जाती, है ना, या फिर अगर मैं प्राइम मिनिस्टर होता तो मैं ये सब करता, बट मैं हूँ नहीं, ये मेरी सिर्फ इमेजिनेशन है जो फुलफिल नहीं हो सकती, ठीक है। अभी एट प्रेजेंट, ये भी बात तो प्रेजेंट की हो रही होती है, यहाँ पर एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा, यहाँ पे प्रेजेंट की बात हो रही होती है बट वो पूरी नहीं हो सकती। दूसरे इसमें वो अगर मेरे पास पैसे होते अभी तो मैं तुम्हें दे देता, ठीक है, बट मेरे पास नहीं है तो मैं तुम्हें दे नहीं सकता, बात प्रेजेंट की ही हो रही है, ठीक है।
नेक्स्ट में आता है जो पास्ट की पॉसिबिलिटी के बारे में बात हो रही है। अगर पॉसिबिलिटी अगर पास्ट की है तो वो फुलफिल नहीं हो सकती, अनफुलफिल्ड कंडीशन भी उसे बोलते हैं। चलिए एग्जाम्पल से इसे समझते हैं कि भी इसमें क्या रहेगा। देखिए सबसे पहले हमने ओपन या Probable condition लिखी, मतलब जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये क्या एक्सप्रेस करता है, एक condition that is likely to be fulfilled, यानी कि वो पॉसिबल है पूरी हो जाए, ठीक है। पॉसिबिलिटी, लाइकली मतलब पॉसिबिलिटी है वहाँ पर। तो एग्जाम्पल से समझिए, ये हमारा if clause है, ठीक, ठीक है। तो यू विल पास, यहाँ पे आप देखिए क्या कहना चाहता है कि अगर तुम मेहनत करते हो तो तुम पास हो जाओगे, ठीक है। हमने कैसे बोला, हमने ये बोला कि अगर तुम मेहनत करते हो तो यहाँ पे एक चीज़ का हमें ये ध्यान रखना है कि जब इस तरह की कंडीशन हम बता रहे हैं तो इस क्लॉज में हमें कोई भी आ, फ्यूचर का यूज़ नहीं करना। हालांकि बात ये हो रही कि तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, अगर मैं इसको ऐसे बोलना चाहूँ कि अगर तुम मेहनत करते हो तो पास हो जाओगे, करते हो, हम ऐसा भी तो बोल सकते हैं। तो एक तो ये ध्यान रखना है एरर पार्ट में यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा एरर ये वर्ब की होती है, जैसे कि जो कॉम्बिनेशन यहाँ पे वर्ब का रहना चाहिए, या फिर इसमें विल और शैल लगा के दे दिया जाता है तो वो यहाँ पे नहीं रहता। सिर्फ if clause की बात हो रही है, वहाँ रहेगा यहाँ नहीं रहेगा, पहली बात, ठीक है। तो हमने कहा अगर तुम कठिन परिश्रम करते हो यू विल पास, तुम पास हो जाओगे। अब यहाँ पे हमारे पास देखिए क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यहाँ पे हमारे पास क्या है, एक मॉडल वर्ब है और दूसरे हमारे पास हमेशा मॉडल वर्ब के साथ तो क्या रहती है, base form of the verb रहती है। इफ़ ही रन्स, इसमें हमें और क्या ध्यान रखना है, जैसे कोई भी मॉडल वर्ब हम यूज़ करते हैं, जैसे विल शैल यूज़ कर रहे हैं, तो इसके साथ हमें क्या करना है, हमें base form of the verb रखनी है, हमें वर्ब सिंगुलर नहीं बनानी। बेस फॉर्म यानी कि जो हमारी प्लूरल में वर्ब ऑलरेडी होती है हमें वही रखनी होती है। अब यहाँ पे देखिए इसमें हमें साथ साथ सब्जेक्ट वर्ब का भी ध्यान रखना है। इफ़ ही है तो ही के साथ हमने रन्स कर दिया, यू होता तो हम यहाँ पे रन कर देते, एक ये भी ध्यान रखना है। इफ़ ही रन्स फास्ट, अगर वो तेज़ दौड़ता है, he will catch the train, तो वह ट्रेन पकड़ लेगा, संभावना है और पूरी संभावना है तेज़ दौड़ने से वो ट्रेन पकड़ लेगा, ठीक है। तो लेकिन संभावना का मतलब क्या होता है, मे बी और मे नॉट बी, है ना, दोनों बात हो सकती है। तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि इसकी स्ट्रक्चर का कॉम्बिनेशन क्या रह रहा है कि अगर ये वाला पार्ट हमारा प्रेजेंट में है, ठीक है, इफ़ क्लोज हम यहाँ पे लिख सकते हैं, अगर हमारा सब क्लोज जो है, इफ़ क्लोज हमारा जो है वो प्रेजेंट में है, तो हमारा दूसरा पार्ट किस में जाएगा, दूसरा पार्ट हमारा फ्यूचर में जाएगा, क्योंकि इससे ये हमारा क्या है, कंडीशन है। ये कंडीशन अगर पूरी होगी तो ये रिजल्ट मिलेगा, इस कंडीशन के पूरा होने पर ये रिजल्ट मिलेगा। तो जो रिजल्ट वाला पार्ट है वो हमारा फ्यूचर का हो जाएगा। अब इसमें हम क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, देखिए प्रेजेंट में हमने क्या यूज़ किया, वी वन किया, वी वन के साथ एस ई एस यूज़ किया है ना, एस ई एस यूज़ होगा, करना पड़ेगा हमें अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। यहाँ पे हमारे पास प्रेजेंट कंटिन्यूस भी हो सकता है, प्रेजेंट परफेक्ट भी हो सकता है, लेकिन प्रेजेंट होगा, लेकिन वहाँ पर क्या रहेगा, वहाँ पर हमारा यही फ्यूचर का रहेगा। तो यहाँ हमारे पास क्या क्या हो सकता है, देखिए जैसा मैंने कहा संभावना है, तो यहाँ मॉडल वर्ब जो है मे भी हो सकता है, कैन, अगर वो कोई ऐसी चीज़ है जिसमें उसकी एबिलिटी दिख रही है तो कैन का यूज़ भी किया जा सकता है, अदरवाइज विल और शैल तो है ही। इसके साथ हम क्या करेंगे, हमेशा base form of the verb use करेंगे, बेस फॉर्म, ठीक है, क्लियर है। अब नेक्स्ट में देखिए, इसको मैंने साथ ही साथ लिखा है, Zero Conditional वाले साथ ही लिखा है, हालांकि इसे फोर्थ पार्ट भी मान लिया जाता है क्योंकि हमारे थ्री, थ्री मेन होते हैं। इसे साथ लिखने का मतलब है कि इसकी जो टेंस फॉर्म रहती है वो सेम रहती है, प्रेजेंट में है। तो जैसा आप देखते हैं कि कोई भी जनरल फैक्ट है, मान लो अगर बटर को मैं गर्म करूँगी तब भी वो पिघल जाएगा, कोई दूसरा करेगा तब भी वो पिघल जाएगा, है ना। ऐसा नहीं है वो पिघलता ही पिघलता है, होगा ही होगा, ये तो होगा और ना होगा दोनों में से कुछ भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, बट ये तो होगा ही होगा, इसका हैबिचुअल रिएक्शन है ये, ठीक है, इसका natural law है, ये होना ही होना है। तब हमारी क्या कंडीशन रहती है, देखिए इफ़ यू हीट बटर, गर्म करोगे इट मेल्ट्स, मेल्ट हो जाएगा। इफ़ यू हीट आयरन, लोहे को गर्म करोगे एक्सपेंड हो जाएगा, फैल जाएगा, ठीक है। तो ये तो होगा ही होगा। इसमें हमने यहाँ पे देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, यहाँ पे भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस ई एस फॉर्म है। तो यहाँ पे तो इफ़ यू हीट ही यू के अकॉर्डिंगली हमारा वर्ब की फॉर्म आ गई। यहाँ पे हमने विल शैल का यूज़ नहीं किया, दोनों ही तरफ प्रेजेंट का यूज़ करना है। तो इसकी स्ट्रक्चर क्या बन गई, इसकी स्ट्रक्चर मैं यहाँ लिख देती हूँ, दोनों तरफ प्रेजेंट, प्रेजेंट, इधर भी प्रेजेंट। Type 2 सिचुएशन में देखिए क्या है, ये Hypothetical होती है, इसे इसमें क्या है, ये Improbable condition आप कह सकते हो, जो वो, वो तो Probable थी यानी पूरी हो सकती थी, ये है तो टेंस, जैसे हमने वर्ब इसमें लगाई है सेकंड वी टू लगाई है, बट ये पास्ट की बात नहीं है। जैसे मैं अभी यहाँ पे खड़े होकर ये बोल रही हूँ कि अगर मेरे पास आ, मुझे एड्रेस पता होता तो मैं तुम्हें एड्रेस बता देती, मेरे पास पैसे होते तो मैं तुम्हें दे देती, अभी की बात एट प्रेजेंट मेरे पास होते और मैं तुम्हें दे देती, तो बात तो हम प्रेजेंट की कर रहे हैं, बट हम यहाँ पे वर्ब कौन से लगा रहे हैं, पास्ट। कैसे देखो सेंटेंस के थ्रू पता लगेगा। If I knew his address, अगर मुझे एड्रेस पता हो, पता हो अभी, है ना, तो आई वुड गिव यू, मैं तुम्हें दे दूँ, मुझे पता हो तो मैं तुम्हें दे दूँ, ठीक है, अभी मुझे मुझे पता ही नहीं है तो मैं तुम्हें कहाँ से दूँ, तो सिचुएशन Unreal है, हो ही नहीं सकती अभी, फुलफिल ही नहीं हो सकती अभी। इफ़ आई हैड मनी, अभी ये वी टू है, ठीक है, ये दोनों ही वी टू है। इफ़ आई हैड मनी, अगर मेरे पास पैसे हो, आई वुड लैंड यू, मैं तुम्हें उधार दे दूँ। लैंड मतलब देना होता है, बोरो मतलब लेना होता है, उधार लेना, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखना है। अब तीसरी सिचुएशन भी देखते हैं, फिर हम देखेंगे इसके स्ट्रक्चर क्या बन रही है। If he ran, V two है, ऑल द वे, अगर वो तेज़ भागे पूरे रास्ते में, he would get there in time, वो वहाँ पर समय पर पहुँच जाएगा, पहुँच जाए, ठीक है ना, वो तेज़ भागेगा, हमें नहीं उम्मीद है कि वो तेज़ भागेगा, एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं हम उससे। अगर वो भागे तो वो वहाँ टाइम पे पहुँच जाए, पर वो हमें पता है कि वो भागेगा नहीं। एक और सिचुएशन आती है जिसका जिसको मैंने लिखा imaginary. If I were a bird, पक्षी तो नहीं हूँ ना मैं, अगर मैं पक्षी हूँ, I would fly in the sky, मैं आसमान में उड़ जाऊँ। ना मैं पक्षी हूँ और ना ही मैं उड़ सकती, ठीक है, तो यानी Unreal सिचुएशन, इमेजिन है, खाली इमेजिन करना, कल्पना करना। If I were you I would not tolerate such treatment, अगर मैं तुम होता, तुम्हारी जगह हो, तो मैं ऐसा व्यवहार कभी बर्दाश्त नहीं करूँ। टॉलरेट करना, बर्दाश्त करना, सहन करना, ट्रीटमेंट यहाँ पे आ, इस तरह का व्यवहार से मतलब है, सच ट्रीटमेंट मतलब इस तरह का व्यवहार मैं कभी भी सहन ना करूँ अगर तुम्हारी जगह हूँ। तो क्या कोई वन पर्सन उसकी दूसरे पर्सन की जगह पे हो सकता है? ठीक है, तो Unreal सिचुएशन है। अब देखिए यहाँ पे स्ट्रक्चर क्या रहेगी। एक चीज़ तो एक यहाँ पे ये ध्यान रखना है, एरर में क्या क्या आता है। जब यहाँ पे कोई भी सब्जेक्ट हो, ठीक है, कोई भी ही शी कोई भी हो, यहाँ पे उसके साथ वर लगाना है, वोज नहीं लगाना है ऐसी सिचुएशन में जो कंडीशनल रहती है, इमेजनरी रहती है। पहली बात तो ये देखनी है। दूसरी स्ट्रक्चर देखनी है कि ये हमारी वी टू है, यानी ये हमारी है पास्ट इनडेफिनिट, तो हमारा ये पार्ट में क्या जाएगा, कुछ भी जैसे मॉडल वर्ब हो सकती है, would, could, should, might, according to the sense, जो भी सेंस रहेगा, मीनिंग रहेगा, और उसके साथ बेस फॉर्म ऑफ, क्योंकि सीधी इनके साथ हमेशा ही ध्यान रखना है, मॉडल वर्ब के साथ क्या रहती है, base form of the verb. अच्छा, अगर यहाँ पे हमारे पास वर आ गया तो वर में हमारे पास क्या है, एक तरह से ये पास्ट की फॉर्म है, वर क्या है, पास्ट है, और पास्ट होगा तो हमारे पास यहाँ पे क्या रहेगा, वही सेम सिचुएशन यहाँ रहेगी, वुड शुड कुड के साथ be base form of the verb रहेगी। ठीक है, ये क्लियर है। और ये कैसे आया हमें भी एग्जाम्पल में जब आपको बताऊंगी, बी की फॉर्म्स है ये वर जो है, तो वो अभी नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम समझेंगे।
टाइप थ्री में क्या रहेगा, देखिए टाइप थ्री है हमारा Impossible condition. अब आप कहोगे कि पहले वाले भी सेकंड भी तो Impossible थी, वो प्रेजेंट की Impossible थी कि मेरे पास अब हो तो मैं तुम्हें पैसे दे दूं, बट ये तो पास्ट की Impossible है जो कि Unfulfilled condition है, क्योंकि अब पास्ट में जो चीज़ थी ना तो वो शर्त पूरी हो सकती ना ही उसका रिजल्ट आ सकता है। तो देखिए if I had run fast, verb के हैड के साथ हमारे पास यहाँ पे क्या आ रहा है, हैड प्लस वी थ्री मतलब पास्ट परफेक्ट, ठीक है। If I had run fast, अगर मैं तेज़ दौड़ा होता, रन की पहले फॉर्म्स देख लीजिए, रन, रैन और रन, ठीक है, वहाँ रैन था सेकंड फॉर्म, रन दोनों फॉर्म जो है प्रेजेंट फर्स्ट एंड थर्ड जो है वो सेम रहती है। तो if I had run fast, अगर मैं तेज़ दौड़ा होता, I would have caught the train, मैं ट्रेन पकड़ लेता, ठीक है, पास की बात है, ना तो अब मैं तेज़ दौड़ सकता ना ही मैं अब पकड़ सकता। तो यहाँ पे क्या है, वुड के साथ हमारे पास base form of the verb भी है, ठीक है, वुड हैव, और हमें यहाँ पे वी थ्री भी लगानी है। कैच कॉट कॉट होती है इसकी, catch caught caught, third form भी कॉट होती है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए थर्ड सेकंड में क्या है, if the gardener had watered, पानी दिया होता प्लांट्स को, they would not have, not हमारा इनके बीच में लगता है, वुड वुड शुड जो भी आएगा यहाँ पे, तो वुड नॉट हैव ड्राइड, सूखते नहीं, अगर पौधों को पानी दिया होता तो वो सूखते नहीं, यानी पास्ट में दिया होता पास्ट में तो वो अब सूखते नहीं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, had he come to me, अगर वो मेरे पास आया होता, I would have given him my book, मैं उसे अपनी बुक दे दी होती, वो आया नहीं, मैंने दी नहीं, ठीक है। अब एक चीज़ को यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हैड बाहर आ गया तो ये क्वेश्चन नहीं है कोई, ये इन्वर्जन इफ, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे लिखूँ इफ़ ही हैड कम, ठीक है, तो इसको इस तरह से रिप्लेस किया जा सकता है। तो यहाँ पे क्या होता है, जब इफ़ लगाते हैं तो हैड जो है वो सब्जेक्ट के बाद आ रहा है, लेकिन इसमें जो है वो सब्जेक्ट से फिर पहले आ जाता है, ठीक है। तो ये भी सही है, हैड दोनों का मीनिंग सेम है। Had he come to me I would have given him my book. ये स्ट्रक्चर क्या बन रही है, जब हमारे पास इफ़ क्लोज के अंदर हमारा हैड वी थ्री आ रहा है तो उधर हम क्या लगा सकते हैं, उधर हमारे पास अकॉर्डिंगली जैसे वुड, शुड, कुड, और इसके साथ माइट भी हो सकता है, माइट। और अब क्योंकि देखिए यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म है, फॉर्म हमें यहाँ भी वर्ब की थर्ड ही लगानी है, लेकिन इसके साथ डायरेक्टली लग नहीं सकती, तो हमें यहाँ पे क्या यूज़ करना है, हैव।
हैव क्या है, base form of the verb है, तो base form of the verb का रूल पूरा हो गया। यहाँ पे कंसेप्ट जो हमने सीखा है कि मॉडल के साथ base form of the verb आती है और हैज़ हैव हैड अपने साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म लेता है, तो वो भी कंसेप्ट यहाँ पर पूरा हो गया। एग्जाम्पल देखते हैं, सब मिक्स हैं, एक ब्लैंक छोड़ा हुआ है। आपके correct form of the verb में भी आता है कि टेंस के पार्ट में ही, कई बुक्स में तो ये टेंस के पार्ट में ही दे दिया जाता है, एरर पार्ट में भी आता है। तो देखते हैं कि अभी आपने कितना सीखा है। देखो, mother will be angry, will के साथ हमारी base form of the verb आ गई है बी, विल बी एंग्री। तो ये हमारा कौन सा पार्ट हो गया, मॉडल वर्ब के साथ हमारी base form of the verb आ गई है, यानी फ्यूचर की बात है, सिंपल फ्यूचर की। If you dash so loudly, अगर तुम चिल्लाओगे तो मदर नाराज़ हो जाएंगी, है ना। अगर तुम चिल्लाते हो इतना तेज़ तो मदर नाराज़ हो जाएगी। तो हमें हिंदी नहीं करनी, हमें क्या देखना है, हमारे यहाँ पे है विल बी, तो हमें यहाँ पे क्या करना है, यू के साथ जो आता है वो बेस फॉर्म आता है, यानी कि प्लूरल फॉर्म आती है, तो हम यहाँ पे भर देंगे शाउट, ठीक है, एज इट इज़ हमारे ये वर्ब हमें दी हुई है, ऑप्शन हो सकते हैं बहुत सारे, बट हम ये समझ सकते हैं कि ये हमारी वर्ब दी हुई है और हमें यहाँ पे क्या भरना है, इसका प्लूरल फॉर्म में जैसे कि वर्ब होती है हमारी बेस फॉर्म वैसा दी हुई है, लेकिन यहाँ क्या फिल करना है वो इसको देखते हुए फिल करना है। नेक्स्ट देखो, if I dash you I would not buy that dress. अब इससे पहले हम पहले इस बी की फॉर्म्स को समझते हैं, सो दैट आपको पता लगे कि बी की फॉर्म्स, जैसे यहाँ भी बी है, यहाँ भी बी है, यहाँ भी बी है, तो हमें ये पता लगे कि बी की फॉर्म्स को किस तरह से फिल करना है। बी देखो खुद एक बेस फॉर्म होती है, ठीक है, और उसके बाद बी जहाँ पे जैसे हमें बेस फॉर्म लगानी है तो हमें उठा के बी लगाना होगा। बी के पास जिसकी इसकी प्रेजेंट फॉर्म होती है इज एम आर, अगर हमें प्रेजेंट फिल करना है तो हमें इज एम आर फिल करना होगा, ठीक है। इज एम आर का मतलब क्या है, इज जो है वो सिंगुलर पर्सन के साथ आता है, प्लूरल पर्सन के साथ आर आ जाएगा, एम जो है वो आई के साथ आ जाएगा। पास्ट भरना है तो हमें वॉज वर फिल करना होगा। और अगर हमें जैसे कि हमारा हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो हमें अगर बी की फॉर्म चाहिए तो हमारे पास बीन होती है, तो वो हो गई हमारी परफेक्ट फॉर्म। और इसे हमें किसके साथ फिल करना है, इसकी बात करें तो इनमें तो हमें हेड के साथ ही फिल करना है, और अगर हम हैज़ हैव की बात करें तो हैज़ हैव में से फिल करना है, इनके इनके बिना तो ये आएगी नहीं क्योंकि हम एक्टिव वॉइस में जा रहे हैं, है ना। नेक्स्ट अगर आप देखोगे इसकी बीइंग होती है कंटिन्यू फॉर्म, ठीक है, तो इसकी हमें यहाँ पे ज़रूरत अभी नहीं है। देखिए if I dash you, be की फॉर्म फिल करनी है, I would not buy that dress, अगर मैं तुम्हारी जगह होता, अगर मैं तुम्हारी जगह हूँ तो मैं ये ड्रेस नहीं खरीदूँ। वुड के साथ क्या दिया हुआ है पहले ये देखना है, base form of the verb, would के साथ base form of the verb होने पर हम यहाँ पे क्या फिल करेंगे, बी की पास्ट फॉर्म यानी वी टू, यानी आई के साथ हम, जैसा कि मैंने बताया यहाँ कोई भी सब्जेक्ट हमें वर्ब फिल करना है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट देखो, इफ डैश नो यहाँ पे दिया हुआ है हमारे पास अबाउट योर प्रॉब्लम, We would have helped you, हम तुम्हारी हेल्प करते। तो ये देखो वुड हैव हेल्प्ड मतलब पास की बात हो रही है, अनफुलफिल्ड है, पास की बात हो रही है, वुड के साथ हैव और फिर वी थ्री दिया हुआ है, तो इधर हमें वी थ्री ही यूज़ करना है। अब देखो कई बार क्या होता है, हेल्प दिया हुआ है, खाली हेल्प दिया हुआ है, ठीक है, तो हमें पता है ये वी टू है, लेकिन हम किसके साथ देख रहे हैं, हम वुड के साथ तो हेल्प कभी आएगी नहीं, हेल्प आएगी अगर आएगी तो सीधा, तो हैव के साथ हेल्प आ रही है, मतलब हमें यहाँ पे भी वी थ्री फिल करनी है। अब यहाँ क्या आ जाएगा, नो की नॉन होती है थर्ड फॉर्म, सेकेंड फॉर्म इसकी न्यू होती है, ठीक है, हमें नॉन फिल करनी है। अब नॉन को हम, जैसा मैंने कहा कि थर्ड फॉर्म को हैड के बिना नहीं फिल करोगे, तो यहाँ पे क्या करोगे, इफ़ वी हैड नॉन, अगर हमें तुम्हारी प्रॉब्लम पता होती, पास्ट में पता होती, तो हम तुम्हारी हेल्प करते। क्लियर। नेक्स्ट देखो, if I dash not do, not लगाना है, नेगेटिव बनाना है इसको, इसलिए नॉट दिया हुआ है, हमारी मेन वर्ब ये है, ठीक है। If I dash not do ना, nobody would do it, would do क्या है, वर्ब की बेस फॉर्म, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि अगर मैं इसे ना करूँ ना तो कोई भी ना करे, प्रेजेंट में खड़े होकर हम बात कर रहे हैं प्रेजेंट की, अगर मैं ना करूँ ना तो कोई भी ना करे, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्योंकि नेगेटिव बनाना है, हमें क्या करना होता है, जब वुड की फर्स्ट फॉर्म हमारे साथ दी हुई होती है तो हमें यहाँ पे वी टू लगाना होता है। वी टू लगाना है मतलब हमें इसे नेगेटिव बनाना है। जब भी हम पास का नेगेटिव बनाते हैं तो हम किसके साथ बनाते हैं, did not as it is, इसे लगा दीजिए डिड नॉट डू, ठीक है। आप हमारी टेंस की वीडियोस देख लीजिएगा जिसमें स्ट्रक्चर दी हुई है, किस तरह से तैयार करना होता है, ये कैसे बनती है structure. If I had known, तो देखिए हैड के साथ वी थ्री, अगर मुझे पता होता कि यू आर इल, तुम बीमार थे, I dash you in the hospital, had V three दिया हुआ है तो यहाँ पे हमें क्या लगाना पड़ेगा, वुड हैव थर्ड फॉर्म, तो would have visited, would have visited, मैं तुम्हें देखने जरूर आता हॉस्पिटल के अंदर, पास की बात है, मुझे पता होता तो मैं तुम्हें देखने के लिए जरूर आता। If you dash at the meeting I should have seen you, should have third form. ध्यान रखना है कहीं इफ़ के साथ अभी सीधा बी की फॉर्म है, वर भर दिया, यहाँ पे बी है हमने वर भर दिया, ऐसा नहीं है। हमें ये देखना है कि वो कहना क्या चाहता है। यहाँ पे शुड हैव, देखिए वुड शुड हो सकता है यहाँ पे, अगर तुम वहाँ पे होते ना, मीटिंग में होते पास में, तो मैं तुम्हें ज़रूर देखता। तो अब देखो यहाँ पे हमारे पास बी की फॉर्म क्या है, थर्ड बीन, किसके साथ लगा दें? हैड के साथ। If you had been there, तुम वहाँ पे होते ना मीटिंग में, at the meeting I should have seen you, मैं तुम्हें ज़रूर देखता, मैं तुम्हें देखता, ठीक है। एक इसको क्विक देख लेते हैं कि कौन सी फॉर्म किसके साथ आएगी। अभी तक हमने जो देखा उसको हम समराइज़ कर लेते हैं, एक बार क्विक रिव्यू देख लेते हैं इसका। हमारे पास जो है conditional sentences में if clause हमने किया, उसमें हमारे पास दो clause रहते हैं। एक clause रहता है जो conditional clause होता है, सबऑर्डिनेट clause उसे आप कह सकते हैं, और दूसरा होता है मेन clause। मेन clause जो होता है वो किसी पे डिपेंड नहीं होता, इंडिपेंडेंट होता है, इसका अपना एक मीनिंग होता है। और जो आ, हमारा conditional clause होता है वो डिपेंड करता है मेन clause पर अपना मीनिंग कंप्लीट करने के लिए। इसके इसमें हमने टाइप जो है वो थ्री टाइप्स इसके मेन देखे थे, जिसमें हमारा जो पहला था उसमें हमारे पास वर्ब कौन सी रहती है, प्रेजेंट, प्रेजेंट रहेगा, प्रेजेंट कंटिन्यूज हो सकता है, प्रेजेंट परफेक्ट हो सकता है, लेकिन उधर हमारे पास will, shall, may, can, इनके साथ base form of the verb रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इस इसमें हमारा क्या रहता है कि आ, कुछ ऐसा है जो पॉसिबल हो सकता है, अगर ये शर्त पूरी हो जाती है, कंडीशन पूरी हो जाती है, तो ये रिजल्ट हमें फ्यूचर में मिल जाएगा। क्लियर, मतलब पॉसिबिलिटी है, मिल ही जाएगा नहीं, मिल जाएगा, ठीक है, पॉसिबिलिटी है, something that is possible. Next है सिंपल पास्ट। अब यहाँ पे we to रहेगी तो हम वर्ब के साथ विल और शैल को, इनको हम क्या कर देंगे, वुड, शुड, माइट, कुड कर देंगे, इनके साथ हम base form of the verb लगाएंगे जो कि मॉडल वर्ब के साथ रहती है। उसके बाद तीसरी हमारी है past events that might have happened in the past but did not happen. Past perfect में क्या रहेगा, हैड वी थ्री। तो याद करने का तरीका क्या है, अगर आपके पास वी थ्री है तो इधर भी वी थ्री लगाना है, तो वुड, शुड, माइट, कुड करने के बाद जैसे कि मॉडल के साथ हमेशा क्या लगाते हो, base form of the verb, तो हैव आपकी base form of the verb आ गई, ठीक है। और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है तो आपको हैज़ हैव हैड में से चाहिए, हैड आप यहाँ लगा नहीं सकते, क्यों, क्योंकि किसकी बात हो रही है, मॉडल, मॉडल के साथ हमेशा क्या आती है, बेस फॉर्म, तो हैज़ भी नहीं आ सकता, वो सिंगुलर वर्ब है, ठीक है। तो हमें वो भी हमने कंप्लीट कर दिया इसके साथ, हैज़ हैव हैव जो तो थर्ड फॉर्म लेता है तो वो भी यहाँ पर कंप्लीट हो गया। फोर्थ में हमने देखा कि कोई भी Zero Condition यानी कोई जनरल फैक्ट है जो कि होगा ही होगा, ऐसा नहीं कि ये होने पर ही मतलब हो, हो भी सकता है या नहीं भी, ये होने पर ये रिजल्ट तो आएगा ही आएगा, नेचुरल है ये, ठीक है। तो उस रिएक्शन में हमारे पास दोनों तरफ ही क्या रहेगी, जैसा हम यूनिवर्सल ट्रूथ में नहीं करते कि हमारी सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही रहती है, तो यहाँ पे दोनों है जो है टेंस में जो फर्स्ट फॉर्म रहेगी, फर्स्ट फॉर्म में भी क्या एस ई एस लगाना है, जैसे इट मेल्ट्स लिखा मैंने, इट के साथ वर्ब की सिंगुलर फॉर्म आती है तो हमने सिंगुलर फॉर्म यूज़ की, तो यहाँ पे दोनों में सब्जेक्ट को ध्यान में रखते हुए प्रेजेंट टेंस यूज़ किया जाएगा, ठीक है। होप आपको समझ में आया होगा कि if clause जो है वो किस तरह से इसमें वर्ब रहती है और कौन सा जो है वो किस इवेंट के लिए यूज़ होता है। आ, अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही है तो इसे शेयर कर लीजिए, और नेक्स्ट आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं वो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। Thank you for watching.